ED had paid for 10 days of remand, but we had objected to it. ED has allowed, has been allowed only 5 days of remand. Order अभी अप्लोड नहीं हुआ है, पांजली order जब अप्लोड होगा, तो हम लोग इस सित आपको कह सकेंगे, order में क्या है. आप लोगों कुछ जेल केंप में रखने की बाद के थे तो उप्छा था? जेल केंप में नहीं, हम जेल करसेडी में चाहते हैं, हम कैंप जेल की इच्छा नहीं रखते हैं. लेकिन नाइट स्टेज जो है, वो जेल केंपस में ज्यादे सेकुरिटी होता है वहाँ पर, तो हमारी सेकुरिटी बहुत बड़ा कंसर्ण है हमारे लिए. तो वो उसके सेक्रिटी के लिए हम चाहते हैं कि हमको जेल कर सेडी में रखा जाए। साम के समय में दिन बार आपका इंटरेक्रेशन खतम हो जाए तो साम में हमें वहां पहुंचा दें। कोड़े केस के बारे में है कि केस हुटा है एडी का कोई केस पीमेले का कोई केस नहीं बन रहा है और अरेस्ट बिलकुल ही लिगल है। मैं समझता हूँ कि हिंदुस्तान के इतिहास में शायद ही ऐसा कोई मौका हुआ हो जब एक सिटिंग मुक्यमंतरी की गिर्फदारी हुई होुई हुए। हिंपोट हमें बता है कि किन मामलों में हम यहां आ सकते हैं किन मामलों में नहीं आ सकते हैं ये सरकार चाहती है कि कोई भी विक्पक्ष का मुक्यमंत्री अपने पत्पे नहीं बैठे अब ये अर्विन केजरी वाल के खिलाव भी करेंगे अब होगा क्या जब हेमन जी वहां गिरफदारी में होंगे तो दस केस और इन पर उपर ठोप दिया जाएंगे दोजार नौ का म इतिहास में शायद ही ऐसा कोई मौका हुआ हो जब एक सिटिंग मुक्यमंत्री को की गिरफदारी हुई हो शायद ही हिंदोस्तान की इतिहास में ऐसा हुआ है और वो मामला भी 32 के लायक नहीं है हां इतना जरूर होता अगर सुप्रीम कोट हमें कहती कि आप अपना केस मारे सामने रखिए और केस सुनने के बाद सुप्रीम कोट कह सकती थी इस मामले में हम इंटर्फियर नहीं करना चाते हैं आप हाई कोट जाए लेकिन यह कहना कि आप हाई कोट पहले जाए कोई सुनवाई ना हो या तो सुप्रीम कोट हमें बताया कि किन मामलों में हम यहां आ सक तो अब होगा क्या उनकी गिर्फदारी हो गई रिमांड हो गया और मैं आपको बताता हूं क्या होने वाला इसको को ताजुप की बात नहीं हमें तो पहले ही मालूम था कि ये देखिए ये सरकार चाहती है कि कोई भी विक्पक्ष का मुक्यमंत्री अपने पत पर नहीं बैठ अब ये अर्विन केजरिवार के खिलाफ भी करेंगे आपको मुझे मालूम है कि इनका मकसद ये है कि डबल एंजिन सरकार होने चाहिए कोई विक्पक्ष की सरकार होने ही नहीं चाहिए डबल एंजिन सरकार का तो मतलब यही है ना कि हमारी सरकार दिल्ली में भी और बाजपा की सरकार वहाँ भी यह इनका मकसद है अब होगा क्या जब हेमन जी वहाँ गिरिफदारी में होंगे तो दस केस और इन पर उपर थोप दिये जाएंगे और सब बनावटी केस हैं यह भी बनावटी केस है दस थोप दिये जाएंगे और वो निकलेंगे नहीं ताकि जब दोदार चौबिस का इलेक्शन हो तो फाइदा भाजपा को और एक आदिवासी जिसको मैं समझता हूँ कि हिंदोस्तान के इत्यास में शायद ही किसी आदिवासी को ऐसा पर्द मिलाओ उस आदिवासी को आपने गिरिफकार कर दिया एक फर्जी मामले में कोई एविडिन्स है नहीं कोई नाम है नहीं और क्या आरोप क्या है कि 8.5 एकड का कोई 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 जमीन है दोजार नौ में उन्होंने ये जमीन हड़प कर ली उस जमीन में इनका नाम और निशान नहीं है revenue record में इनका नाम और निशान नहीं है वो किसी और के कबजे में है और बुनियारी जमीन है वो ट्राइबल लैंड है जो किसी को ट्रांसफर हो यह नहीं सकता और जो original owner है उनको वापस आज के दे उनके वापक उनके पास लैंड है और इन्होंने हेमन जी ने यह बताया E-D को बता चुके हैं कि 2007 के बाद मैंने कोई एक एक property खरी दी नहीं कोई संपती ली रही 2007 के बाद मेरे पास कोई संपती है यह नहीं जो मैंने खरीदा हो कुछ लैंड खरीदा हो 2007 के बाद 2009 का मामला है और 2024 में गिरफदारी हो रही है और अगर यह बात भी अगर Supreme Court नहीं सु